जय हिंद साथियों, आज का लेक्चर General Science में Physics का पोर्शन, भौतिक विज्ञान का पोर्शन यहाँ पे कवर कराया जाएगा और भौतिक विज्ञान से रिलेटेड जो भी General Science के अंतर्गत प्रतियोगी परीक्षाओं में क्वेश्चंस बनते हैं वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले वे जो, जो लोग नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ऊष्मा, ऊष्मा मतलब टेम्परेचर, हीट, हीट कह सकते हैं। परम शून्य ताप क्या होता है? एब्सोल्यूट ज़ीरो टेम्परेचर। तो ये वो टेम्परेचर है जिस पर गैस के सभी अणुओं की गति शून्य हो जाती है, यानी कि जो मॉलिक्यूल्स हैं वो स्टेबल हो जाते हैं। जनरली किसी भी आ, किसी भी मैटर के अंदर मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, रैंडमली मोशन करते रहते हैं। तो एब्सोल्यूट ज़ीरो टेम्परेचर पे इनका क्या होता है, जो जिगजैग मूवमेंट हो रहा है वो एकदम शून्य हो जाता है, अर्थात वह तापमान जिस पर आणविक गति बंद हो जाती है। परम शून्य ताप के नीचे तापमान संभव नहीं है। ये केल्विन पैमाना लिखा हुआ है, इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं, K is equal to C plus two seventy three. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट, ये रिलेशन आपको पता होना चाहिए। डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट में relation C by five equal to F minus thirty two upon का नाइन। ये रिलेशन इंपॉर्टेंट है कि उससे इसमें कन्वर्जन का क्वेश्चन आ जाता है और इसको आप यहाँ पे कैलकुलेट भी कर सकते हैं, जो यहाँ पे लिखा हुआ कई बार क्वेश्चन वो पूछा गया है। माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पर फ़ारेनहाइट तथा सेल्सियस का मान क्या होता है, बराबर होता है। तो ये <clears throat> निकालने के लिए इसी इक्वेशन में हम क्या रख लें, x is equal to x upon five, क्योंकि दोनों का मान हमें बराबर करना है। इक्वल टू क्या हो जाएगा, x minus thirty two upon का नाइन। ये इक्वेशन जब हम सॉल्व करेंगे तो हमको ये माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस मिल जाएगा। तो वह माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, सी और एफ दोनों का मान सेम होता है, बराबर होता है। आगे देखेंगे फ्रियॉन गैस से संबंधित क्वेश्चन जो बना हुआ है। फ्रियॉन गैस क्या है, तो रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज में शीतलक के रूप में प्रयोग होने वाली गैस कौन सी गैस है, फ्रियॉन गैस। फ्रियॉन एक्चुअली में एक ब्रांड का नाम है। और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेफ्रिजरेटर से कौन सी गैस रिलीज होती है, तो C F C chlorofluorocarbon and H C F C hydrochlorofluorocarbon, जो कि एटमॉस्फेयर के लिए हानिकारक है। इससे क्या हो रहा है, ओजोन लेयर, ओजोन लेयर क्या हो रही है, वो डैमेज हो रही है हमारी, ठीक है। पायरोमीटर क्या है, दूर चमकते पिंड के तापमान का निर्धारण करता है पायरोमीटर।
ऊष्मागतिकी थर्मोडायनेमिक्स फर्स्ट लॉ क्या कहता है? ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर यह कार्य करता है, यानी किसी भी सिस्टम को दिया गया ऊर्जा कहाँ कहाँ यूज होगा, सिस्टम की इंटरनल एनर्जी को बढ़ाएगा डी यू और उसमें एक वर्क करेगा, है ना। Delta Q is equal to delta U plus delta W, यही ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम है। डेल्टा क्यू क्या है? निकाय द्वारा अवशोषित ऊष्मा। डेल्टा यू निकाय की आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि, यानी उसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ाएगा। एंड डेल्टा यू क्या है? निकाय द्वारा किया गया कार्य, ठीक है। यानी किसी भी निकाय को या किसी भी सिस्टम को अगर आप एनर्जी दोगे तो एनर्जी, अगर कोई सिस्टम एनर्जी देते, किसी सिस्टम को हम एनर्जी दे रहे हैं या फिर कोई सिस्टम किसी एनर्जी को अवशोषित कर रही है, तो वो सिस्टम पहली बात अपनी आंतरिक ऊर्जा को बढ़ाएगा और उस एनर्जी के अवशोषित की गई एनर्जी द्वारा क्या करेगा, एक कार्य करेगा। तो ये ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम है। पृथ्वी ऊष्मा का खराब अवशोषक एवं खराब विकिरक है, ठीक है। वीन का विस्थापन नियम क्या है? तो विकिरण तीव्रता बढ़ने पर तरंगदैर्घ्य कम हो जाता है। विकिरण तीव्रता जैसे जैसे बढ़ती जाती है वैसे ही क्या होता है, तरंगदैर्घ्य कम हो जाता है, जो कि ग्राफ में दिख रहा है। ये फर्स्ट वाला ग्राफ में देखो, यहाँ पे लैम्डा एम की वैल्यू कम है, जैसे जैसे तीव्रता बढ़ रही है, ये ग्राफ ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, वैसे वैसे क्या हो रहा है, लैम्डा की वैल्यू क्या हो रही है, कम हो रही है, है ना। विकिरण उच्चतम अवस्था तक पहुंचने पर तरंगदैर्घ्य ताप बढ़ने पर घट जाता है। विकिरणों की अधिकतम तीव्रता ई लैम्डा परम ताप टी के पंचघात के समानुपाती होता है, E lambda equal to T की पावर फाइव। अगला देखेंगे, अच्छा ई लैम्डा और लैम्डा एम में ये रिलेशन होता है, E lambda is directly proportional to one upon lambda M की पावर फाइव। प्लांक नियतांक, प्लांक कांस्टेंट, तो प्लांक कांस्टेंट को एच से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसकी वैल्यू होती है six point six three into ten के power minus thirty four joule second, या इसको अर्ग में बोल सकते हैं six point six three ten की power minus twenty seven erg second. Planck नियतांक का मात्रक क्या होता है, जूल सेकेंड। और प्लांक नियतांक कहाँ से आता है, E is equal to H nu से। यहाँ से ई एनर्जी है, एच क्या है, ये फोटॉन की एनर्जी होती है, E is equal to H nu. H आपका क्या है भाई, एच प्लांक कांस्टेंट है, और न्यू क्या है, फ्रीक्वेंसी है। Then H is equal to ऊर्जा के बीमा अपॉन की आवृत्ति की बीमा। तो ये प्लांक नियतांक की बीमा आती है, कोणीय संवेग की बीमा है, यानी प्लांक नियतांक की बीमा और कोणीय संवेग की बीमा क्या होती है, बराबर होती है। प्लांक नियतांक की बीमा बराबर कोणीय संवेग की बीमा, क्वेश्चन पूछा जाता है General Science में। इंटरनल एनर्जी क्या होती है, जब किसी निकाय को एक अवस्था से दूसरे अवस्था में लाया जाता है तो U is equal to Q minus W का मान केवल अवस्थाओं पर निर्भर करता है, इस बात पर निर्भर नहीं करता कि निकाय किस मार्ग से लाया गया है, ठीक है। अर्थात अभिक्रिया ऊष्मा निर्भर नहीं करता उस पथ पर जिससे अंतिम उत्पाद प्राप्त किया जाता है, ठीक है।
किलोवाट घंटा ऊर्जा का मात्रक है। एक हज़ार वाट, ये एक किलोवाट <clears throat> घंटा में कितने जूल होते हैं? तो three point six into ten की पावर सिक्स जूल होते हैं। आपेक्षिक आर्द्रता क्या होती है? निश्चित आयतन वाली हवा की अत्यधिक नमी धारण करने की क्षमता को हम बोलते हैं आपेक्षिक आर्द्रता। आपेक्षिक आर्द्रता को हम किसमें प्रतिशत प्रतिशत में व्यक्त करते हैं। नेक्स्ट है रुद्धोष्म प्रकरण या एडियाबैटिक प्रोसेस। निकाय की अवस्था में परिवर्तन किया जाता है तो बाह्य वातावरण में ऊष्मा का आदान प्रदान न होने के कारण निकाय का तापमान बदल जाता है या तापमान घट जाएगा या बढ़ जाएगा। उदाहरण, साइकिल का टायर अचानक से फट जाना, ये क्या है? एक एडियाबैटिक प्रोसेस है। न्यूनतम तापमान पैदा करने के लिए रुद्धोष्म विचुंबन सिद्धांत का प्रयोग होता है। आइसोथर्मल को हम बोलते हैं समतापी प्रक्रम। जब किसी निकाय की अवस्था में परिवर्तन किया जाता है तो उसका ताप स्थिर रहे, इस परिवर्तन को हम बोलते हैं समतापी परिवर्तन। समतापी मतलब ताप क्या हो आपका, कांस्टेंट हो। स्पेसिफिक हीट ऑफ कैपेसिटी क्या है? जल की विशिष्ट ऊष्माधारिता। जल की विशिष्ट ऊष्माधारिता का मान बहुत होने के कारण ऊष्मा की अधिक मात्रा को उत्सर्जन या अवशोषण से इसके तापक्रम में बहुत कम परिवर्तन होता है। इसी कारण इसका उपयोग सिकाई करने वाली बोतलों में तथा रेडिएटर में शीतलक के रूप में किया जाता है। ठीक है, 37 डिग्री सेल्सियस पर जल की विशिष्ट ऊष्मा ऊष्माधारिता न्यूनतम होती है। ठीक है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी एक्चुअली में होता क्या है कि अगर किसी भी लिक्विड का या किसी भी मैटर का एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने के लिए रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ हीट ही उसकी क्या होती है, स्पेसिफिक हीट होती है। ठीक है, तो जिस मैटर का टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए जितनी ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, ठीक है, उसकी उष्मा, उसकी स्पेसिफिक हीट उतनी ही ज़्यादा होगी, ऊष्माधारिता उसकी उतना ही ज़्यादा होगी, तो वो चीज़ क्या होगी, धीरे धीरे भी ठंडी होती है। जैसे कि वाटर है, जल है, तो जल की विशिष्ट ऊष्मा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए वाटर क्या होता है, धीरे धीरे गर्म होता है। जब उसको टेम्परेचर देते जाते हैं धीरे धीरे गर्म होता है और धीरे धीरे ठंडा होता है। लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया 37 डिग्री सेल्सियस पर जल की विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है, सबसे कम होती है। न्यूटन का शीतलन नियम क्या है? जब कोई वस्तु ठंडी की जाती है, ठंडी होने की दर वस्तु के तापमान तथा वातावरण तापमान के अंतर पर निर्भर करता है। ठीक है, यानी जो कि शीतलन नियम क्या है, कोई चीज़ कितनी जल्दी क्या होगी, ठंडी होगी, वो किस पर डिपेंड करता है, वातावरण के तापमान पर। ठीक है, जैसे कि अगर हॉट सीज़न में हम कोई गर्म वस्तु रखेंगे तो वो धीरे धीरे क्या होगी, ठंडी होगी, क्योंकि हॉट वातावरण होने की वजह से क्या होगा, टेम्परेचर डिफरेंस पे डिपेंड करेगा ना कि दोनों वस्तुओं का टेम्परेचर डिफरेंस कितना है। जितना ज़्यादा टेम्परेचर डिफरेंस होगा वो वस्तु उतनी ही जल्दी ठंडी हो जाएगी। जैसे ठंडक के मौसम में चाय है तो चाय बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है, क्यों? क्योंकि दोनों का टेम्परेचर डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा है, तापांतर बहुत ज़्यादा है। यानी कि ठंडी में देखते हैं कि जो हमारा टेम्परेचर है वो बहुत ही कम होता है, दस बारह के नियर अबाउट होता है, और चाय अगर साठ सत्तर डिग्री सेल्सियस पे तो यहाँ पे डिफरेंसेस क्या है, ज़्यादा है, तो बहुत देरी जल्दी से ठंड होगी। तो ये क्या है, न्यूटन का शीतलन नियम। वन ग्राम पर सीसी जल का घनत्व, तो <clears throat> चार डिग्री सेल्सियस पे जल का घनत्व क्या होता है, वन ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर होता है। इस ताप पर पानी का आयतन न्यूनतम तथा घनत्व अधिकतम होता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चार डिग्री सेल्सियस पे, चार डिग्री सेल्सियस पे जल का आयतन न्यूनतम तथा घनत्व अधिकतम होता है। एक्चुअली में होता है क्या है कि किसी भी, आ, किसी भी सब्सटेंस को अगर हम गर्म करते हैं तो उसका आयतन बढ़ता है, लेकिन वाटर के केस में क्या होता है कि वाटर को अगर हम जीरो डिग्री सेल्सियस से उसको गर्म करेंगे तो पहले उसका चार डिग्री सेल्सियस तक आयतन घटेगा, ठीक है, आयतन घटेगा, इसका मतलब घनत्व बढ़ेगा। फिर चार डिग्री सेल्सियस के बाद वही नॉर्मली प्रोसेस हो जाता है कि टेम्परेचर बढ़ाने पर आयतन भी बढ़ता जाता है। तो ये चार डिग्री सेल्सियस तक का जो इसका बिहेवियर है वाटर का, इसको हम बोलते हैं एमानुलस बिहेवियर ऑफ वाटर, मतलब एक अलग तरीके का व्यवहार करता है जल। वास्तविक गैस, इसको बोल सकते हैं रियल गैस। तो वास्तविक गैस निम्न दाब पर तथा उच्च दाब पर एक आदर्श गैस के रूप में क्रिया कर सकती है। क्वथनांक, तो क्वथनांक ये पूछा गया है, अल्कोहल का क्वथनांक 79 डिग्री सेल्सियस पर होता है और जल का क्या होता है 100 डिग्री सेल्सियस। एक्चुअली मैं आ, एक बार मैं लैब में प्रैक्टिकल कर रहा था तो मैंने क्या हुआ कि वाटर की जगह अल्कोहल टेस्ट ट्यूब में ले लिया, तो टेस्ट ट्यूब में जब अल्कोहल लिया तो वो उबलने लगा बहुत जल्दी, उबल के बाहर कहीं फ्लेम पे गिरा तो क्या हो गई, आग लग गई पूरे डेस्क पे, ठीक है। तो अल्कोहल क्या होता है, ज्वलनशील होता है और इसका क्वथनांक क्या होता है, वाटर से कम होता है। पेट्रोल का क्वथनांक कितना होता है, 95 डिग्री सेल्सियस, और मिट्टी का तेल का क्वथनांक होता है 150 से 300 डिग्री सेल्सियस। अतः सर्वाधिक वाष्पीकरण कौन सा होगा, अल्कोहल होगा। अल्कोहल वाष्पीकरण क्यों होगा, क्योंकि कम ही टेम्परेचर पे ये वाष्पित होने लगेगा, क्योंकि इसका क्वथनांक सबसे कम है। आगे देखेंगे तापमापी, ताप विद्युत उत्मापी बहुत उच्च तापमान को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। द्रव तापमापी ये माइनस तीस डिग्री सेल्सियस से तीन सौ पचास डिग्री सेल्सियस तक नापने के लिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। गैस तापमापी 500 डिग्री सेल्सियस तक, प्लेटिनम प्रतिरोध 200 डिग्री सेल्सियस से माइनस बारह सौ degree Celsius. Alcohol thermometer न्यूनतम तापमान ज्ञात करने के लिए माइनस एक सौ बारह डिग्री सेल्सियस से सेवेंटी एट डिग्री सेल्सियस तक। गैस फ्लेम सबसे गर्म भाग है, नॉन ल्यूमिनस वाला, नॉन ल्यूमिनस वाला भाग सबसे गर्म होता है, ठीक है। देखो गैस का जो फ्लेम होता है सबसे ऊपर ही वाला होता है नॉन ल्यूमिनस होता है, फिर जोन होता है, फिर ल्यूमिनस होता है, फिर डार्क होता है। तो नॉन ल्यूमिनस वाला सबसे गर्म होता है। तारे का रंग तारे के तापमान पर निर्भर करता है। इनवर्स ऑफ टेम्परेचर, ताप उत्क्रमण क्या है, धरती पर वायु ऊपर उठती है तो उसका तापमान कम होता जाता है, यह सामान्य नियम है। वायुमंडल के वायु के कुछ ऐसे स्तर हैं जिसमें ऊंचाई के कारण ताप कम होने के स्थान पर बढ़ता है, ऐसे स्तरों को ताप का उत्क्रमण कहते हैं या उत्क्रमण कहते हैं।
धनात्मक ह्रास दर, इनवर्स ऑफ टेम्परेचर की जो आपकी लेयर हैं, अर्थ की लेयर है, कई लेयर्स में डिवाइड किया गया है। तो नॉर्मली देखा जाए कि जैसे जैसे अर्थ के सरफेस से ऊपर जाते हैं तो हमारा टेम्परेचर घटता जाता है, लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी टेम्परेचर बढ़ भी जाता है इस लेयर्स के अंदर ही, ठीक है। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, इनवर्स ऑफ टेम्परेचर। धनात्मक ह्रास दर ऊंचाई के साथ तापमान कम होना, ऋणात्मक ह्रास दर मतलब ऊंचाई के साथ तापमान अधिक होना, इसी को क्या बोलते हैं, उत्क्रमण। क्रांतिक कोण या पूर्व आंतरिक परावर्तन, तो इसके लिए कंडीशन क्या है, क्रांतिक कोण या पूर्व आंतरिक परावर्तन, इसको हम बोलते हैं critical angle and the total internal reflection. जब भी लाइट हमारी डेंसर मीडियम, ये मान लो एम टू एन, ये हमारा मीडियम है एम वन और ये मीडियम एम टू है। एम वन मीडियम हमारा क्या है, डेंसर है, और ऊपर क्या है, विरल, या इसको रेयरर मीडियम बोल सकते हैं। एक तरफ आपका वाटर है या एक तरफ आप कह सकते हो एयर है, एक तरफ आपका ग्लास है, दूसरी तरफ एयर है, कुछ भी ले सकते हो मीडियम। तो जब लाइट क्या होगी, डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगी, सघन से विरल में जाएगी, ठीक है, तब क्या होगा, क्रांतिक कोण बनेगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होगा। देखो फर्स्ट वाली रे कहाँ गई है, ये सेकंड रे है और ये थर्ड रे है। तो फर्स्ट रे ये गई और यहाँ पे रिफ्लेक्शन हुआ, यहाँ पे एंगल, एंगल ऑफ इंसिडेंस बना और यहाँ से रिफ्लेक्टेड रे बाहर निकल गई। दूसरी वाली कंडीशन में क्या हुआ कि आई जो आईसी बन गया है, आईसी कम बनेगा जब हमारा रिफ्रैक्टेड एंगल कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। 90 डिग्री यानी एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। तब ये जो रे होगी ये दोनों ही मीडियम को के क्रॉस सेक्शन एरिया से पास होगी। तो यहाँ पे जो आईसी बनेगा एंगल ऑफ इंसिडेंस, उसको हम बोलेंगे क्रिटिकल एंगल, या इसको बोलते हैं आपतन कोण। तो आपतन कोण का वह मान जिस पर परावर्तन कोण कितना हो जाए, 90 डिग्री। आपतन कोण का वह मान जिस पर परावर्तन कोण 90 डिग्री हो जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्रांतिक कोण कहलाता है। आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होने पर, अगर हमारा आपतन कोण यानी कि angle of incidence is the greater than the angle of critical angle, है ना, एंगल ऑफ इंसिडेंस से जैसे ही क्रिटिकल एंगल से जैसे ही आप थोड़ा सा एंगल टिल्ट करेंगे, बढ़ाएंगे, वैसे ही क्या होगी, थर्ड वाली कंडीशन, लाइट रे दूसरे मीडियम में जाने के बजाय क्या हो जाएगी, उसी मीडियम में वापस आ जाएगी। इसी घटना को हम क्या बोलते हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। रिफ्रैक्शन नहीं, यहाँ पे तो रिफ्लेक्शन हो गया, तो वर्ड याद रखेंगे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। पूर्ण आंतरिक परावर्तन में ऊर्जा की हानि नहीं होती है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये। पूर्ण आंतरिक परावर्तन में ऊर्जा का लॉस नहीं होता, 100% लाइट क्या होती है, रिफ्लेक्ट होकर वापस आ जाती है, 100% प्रकाश परावर्तित होता है, इसलिए प्रतिबिंब चमकीला होता है, यानी कि यहाँ पे ब्राइट इमेजेस बनती हैं। अच्छा, टी आई आर जो होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसके बहुत सारे यूजेस हैं। जैसे इंडोस्कोपी में हम क्या होता है, उसमें कौन सी घटना होती है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होती है।
इंडोस्कोपी या ऑप्टिकल फाइबर्स देख लीजिए, ऑप्टिकल फाइबर्स में भी यही होता है। और मिराज यानी कि ये क्या होता है, ऑप्टिकल इल्यूज़न होता है। जैसे कि हॉट एरियाज़ में जब हम, अ, गर्मियों में किसी हाईवे वगैरह पे जाते हैं तो कुछ दूरी पर ऐसे लगता है कि बारिश हो रही है, लेकिन जब हम वहाँ पहुँचते हैं तो वहाँ कुछ नहीं होता है, यानी वहाँ पे पानी पानी सा महसूस होता है। उसका कारण भी यही क्या है, ऑप्टिकल इल्यूज़न होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन, it means total internal reflection. तो देखो उदाहरण में लिखा हुआ है मिराज। अच्छा ये मिराज क्या होता है, इसको मरीचिका बोलते हैं। मरीचिका आपका डेजर्ट एरिया में होता है। डेजर्ट एरिया में जब हम जाते हैं तो डेजर्ट एरिया में क्या होता है, हमें किसी भी चीज़ का प्रतिबिंब कभी उल्टा और कभी सीधा दिखाई देगा। तो एक्चुअली में क्या होता है, उल्टा दिखाई देता है। जैसे कि बहुत दूरी पे अगर हम किसी, आ, किसी आ, होता क्या है कि डेजर्ट एरिया में कोई भी आ, स्थान होता है और सीधा ना होके क्या होता है, थोड़ा ऊपर नीचे होता है। तो अगर आप नीचे, आप ऊपर हैं, थोड़ी नीचे पे कोई अगर पेड़ वगैरह लगा है तो जब आप उसको देखेंगे तो आपको क्या होगा, ऑप्टिकल इल्यूजन दिखाई देगा, यहाँ पे वो चीज़ उल्टी दिखाई देगी। उल्टी दिखाई क्यों देती है, ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन टी I R के कारण, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण, है ना। उन्मरीचिका, लूमिंग, हीरे का चमकना, जल के अंदर बुलबुले का चमकना और ऑप्टिकल फाइबर, ये सब एग्जाम्पल्स हैं किसके, ये सारे एग्जाम्पल हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन के। तो सारे एग्जाम्पल याद रखेंगे यहाँ पे। प्रकाश क्या है, तरंग गति गुण। अच्छा जो लाइट है, यहाँ पे प्रकाश, हम लाइट की बात कर रहे हैं, तो लाइट की, आ, लाइट के दो गुण हैं, है ना, इसी को बोलते हैं ये डुअलिटी नेचर जैसा होता है। क्या है कि ये कभी-कभी जो है वेव जैसा बिहेव करती है और कभी-कभी पार्टिकल जैसा बिहेव करती है, ठीक है। तो इसीलिए इसमें लिखा हुआ है तरंग गति गुण। तरंग गति गुण मतलब कि वेव। तो वेव नेचर को कौन सी घटना रिप्रेजेंट करती है, यहाँ पे लिखा है व्यतिकरण। व्यतिकरण को इंग्लिश में बोलते हैं interference. Interference, diffraction and polarisation, ये, ये तीनों ही फिनोमेना क्या रिप्रेजेंट करती हैं, ये तीनों ही फिनोमेना प्रकाश के, लाइट के, लाइट के वेव नेचर को रिप्रेजेंट करती हैं कि लाइट क्या है, लाइट एक वेव है। कौन कौन सी, व्यतिकरण, ध्रुवीकरण और एक, अ, बोलते हैं डिफ्रैक्शन, है ना, विवर्तन, ठीक है। व्यतिकरण, विवर्तन एंड ध्रुवीकरण। व्यतिकरण को इंटरफेरेंस, विवर्तन को डिफ्रैक्शन एंड ध्रुवीकरण को पोलराइजेशन बोलते हैं। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या होती है भाई, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी देहली आवृत्ति, आपतित प्रकाश की वह न्यूनतम आवृत्ति जो उस पदार्थ से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन कर सकती है, उसको हम क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। इस आवृत्ति से कम आवृत्ति पर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन नहीं होता है। तो यहाँ पे बात किया जा रहा है, किसकी बात की जा रही है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, मतलब एक मिनिमम रिक्वायर्ड फ्रीक्वेंसी। अगर हमें किसी मेटल से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन कराना, ये मेटल है और इससे क्या हो रहा है, प्रकाश लाइट, प्रकाश वैद्युत प्रभाव यहाँ पे पढ़ रहे हैं, प्रकाश लाइट पड़ रही है तो इस मेटल की अपनी क्या होगी, इस मेटल का अपना एक वर्क फंक्शन होगा। इस वर्क फंक्शन के बराबर की लाइट जब इस पे पड़ेगी तभी क्या होगा, इलेक्ट्रॉनों का इमिशन होगा, अदरवाइज इलेक्ट्रॉन इमिट नहीं होंगे। तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यही है, आपतित प्रकाश की वो न्यूनतम आवृत्ति जो उस पदार्थ से इलेक्ट्रॉनों को उत्सर्जन करा सके या कर सकती है, इस आवृत्ति को हम क्या बोलते हैं, देहली आवृत्ति। प्रकाश वैद्युत सेल क्या है, फोटो इलेक्ट्रिक सेल, वह युक्ति जिसके द्वारा प्रकाश ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदला जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रिक सेल। ये तीन प्रकार का होता है, प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक सेल, ठीक है, फोटो इमिसिव सेल। उपयोग record, recording and reproduction of sound में किया जाता है, साइनमेटोग्राफी में किया जाता है, चलचित्रिकी में, स्वचालित दरवाजे, ऑटोमेटिक डोर्स में किया जाता है प्रकाश इलेक्ट्रॉनिक उत्सर्जक सेल का, एंड प्रकाश वैद्युत गणित्रों में फोटो इलेक्ट्रिक काउंटर्स में यूज किया जाता है जब किसी हाल में आने वाले व्यक्तियों की संख्या ज्ञात करनी होती है। फोटोवोल्टेइक सेल कैलकुलेटर में यूज किया जाता है, दैनिक प्रकाश अभिलेखन में यूज किया जाता है। प्रकाश चालकीय सेल, इस सेल का प्रयोग सोल, सौर बैटरियों, सोलर बैटरियों में किया जाता है। अब यहाँ पे हम आ चुके हैं प्रिज्म के बारे में। ये प्रिज्म क्या होता है, एक ट्रायंगल जैसा होता है, पिरामिड जैसा, ए बी सी, और इसमें फेसेस होते हैं जिसमें क्या होता है, इसमें रिफ्रैक्शन होता है। रिफ्रैक्शन की वजह से हमें क्या होती है, विबग्योर लाइट मिलती है। तो यहाँ पे बस ये वही वाला टॉपिक हम देखने वाले हैं। इस टॉपिक में हम सिर्फ देखेंगे कि आ, ये आपका एक प्रिज्म है और ये इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। अगर कोई लाइट रे यहाँ से जा रही है तो लाइट रे का यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिफ्रैक्शन होगा। और लाइट रे, अगर ये विजिबल लाइट है, कैसी लाइट है ये, ये विजिबल लाइट है, तो विजिबल लाइट, विजिबल लाइट क्या होगा यहाँ पे, रिफ्रैक्शन होगा और हमको एक पैटर्न मिलेगा विबग्योर का। ये विबग्योर पैटर्न मिलता है हमेशा, इसका पैटर्न यही होता है, V I B G Y O R, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड लाइटें मिलती हैं। ठीक है, एक्चुअली में <clears throat> यहाँ पे जिस लाइट की स्पीड सबसे ज़्यादा होगी, जैसे रेड की बात करें तो यहाँ पे रेड का विचलन कम हुआ है, ठीक है, उससे कम ऑरेंज का हुआ। सबसे ज़्यादा विचलित क्यों हुई है, वायलेट वाली हुई है। तो यहाँ तक हम इसको याद रखेंगे। आगे नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे इसी टॉपिक को हम कंटिन्यू करते हुए। ये सिर्फ कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जो आपका General Science में भौतिकी वाला पार्ट है और वहाँ से जो क्वेश्चन बनते हैं तो छोटा-छोटा टॉपिक है वही हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। बाकी ये पूरा सेशन में पूरी वीडियो यहाँ पे कवर कर दी जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।